खर्चा हुआ और कहीं से लोन लिए हैं उसका इंटरेस्ट भी चुकाते हैं। तो इस हिसाब से भारत की जीडीपी का एक बहुत बड़ा पैसा सिर्फ फॉसिल फ्यूल्स के इंपोर्ट पे खर्चा होता है, जो एक बहुत बड़ा राजनीतिक कारण भी है और एक राजनीतिक उदाहरण भी है जो हमारे देश की सत्ता पलटने और बनाने की अहमियत रखता है। तो ये बहुत बड़ी गंभीर चीजें हैं। नेक्स्ट थिंग्स है मॉडर्न रोलिंग स्टॉक। आपको पता है अभी वंदे भारत हमारे पास है, जो मैंने फोटो भी लगाया है यहाँ, भारत अमृत भारत का अमृत ट्रेन। लेकिन इसके पहले जब 1947 में देश आजाद हुई थी, हमारे पास जो रोलिंग स्टॉक था, रोलिंग स्टॉक कहने का मतलब जो बोगियां थी, जो चक्के थे, तो मैक्सिमम हम वुडन निर्भर करते थे। यानी हमारे पास जितनी बोगियां थी रेलवे की सब लकड़ी के बनते थे, स्लीपर हमारे पास लकड़ी के बनते थे, और उस कारण के उसके मैन्युफैक्चरिंग में जो हमारे पास फॉरेस्ट थे, और फॉरेस्ट में क्या जो कीमती लकड़ियां हैं, साल की लकड़ी, शीशम की लकड़ी, वो काटे जाते थे। ये एक बहुत बड़ा डिफॉरेस्ट्रीकरण का कारण था जो हमारे देश में पोल्यूशन का, ग्लोबल वार्मिंग का सबसे बड़ा कारण बना। क्योंकि अब एक पेड़ काटना 10 मिनट का काम है, लेकिन उसको बनाना उतने समय में पचासों साल लग जाते हैं। एक साल की वृक्ष, शीशम की वृक्ष 15-20 साल में मजबूत बनते हैं, और वो एक किलोमीटर पटरी बनाने में, एक ट्रेन की बोगी बनाने में बड़े से बड़े जंगल उजड़ जाते थे। अभी हम कंप्लीटली उसको स्टील पे आ गए हैं। हमारी बोगियां स्टील की है, हमारी पटरियां स्टील की है, वो तो पहले भी थी, यहाँ तक कि बीच में हम पटरी भी स्टील वाले लगाते थे, but due to something reason and strength ये हटा दिए, हम कंक्रीट पे आ गए हैं। बट कंक्रीट भी हम आरसीसी है, कंक्रीट और रॉड और स्टील की है, यानी वुडन ऑलमोस्ट समाप्त हो गई और हम क्या हो गए, पर्यावरण के अनुकूल हो गए, इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो गए। हमारी भारतीय रेलवे इन्वायरमेंट को नुकसान नहीं पहुंचा रही है, डीजल खत्म हो गया, लकड़ियां यूज करना बंद कर दिए, अब इन्वायरमेंट को कहां नुकसान है, यानी indian railway green railway की तरफ बढ़ गई, इनडायरेक्ट रूप में सपोर्ट कर रही है ग्रीन रेलवे को। तो ये आजादी के बाद में जब अभी खास करके रोलिंग स्टॉक, क्योंकि मैंने बताया ना मेरी नौकरी 12 साल हुई है और पिछले 8 साल हुए होंगे, 7 साल, जिस समय तक हम वुडन स्लीपर मेंटेन कर रहे थे, हमारे पास वुडन स्लीपर था और छोटा नहीं बड़े बड़े यार्ड में वुडन स्लीपर भरे पड़े थे। आज देखने के लिए नहीं मिलता है, ना तो वुडन मिलेगा ना एसटीओ मिलेगा। स्टील स्लीपर खत्म हो गए, वुडन स्लीपर खत्म हो गए, अभी हम फुल्ली कंक्रीट पे बेस्ड आ गए हैं। That is उसमें कहीं इन्वायरमेंट से कोई तकलीफ नहीं है और पूरे के पूरे रोलिंग स्टॉक स्टील बेस्ड आ गए हैं। That is very important. Next हमारा डिपार्टमेंट सिग्नलिंग। मैंने बताया आपको कि आज़ादी के पहले जो भारतीय रेलवे की सिग्नलिंग व्यवस्था थी बहुत लचर पचर थी, मतलब थी ही नहीं एक तरह से, क्योंकि सेफ्टी से बहुत कुछ मतलब नहीं था। चलाने वाले अंग्रेज और चढ़ने वाले भारतीय, कौन मरता है कौन जीता है, कौन मीडिया को ख्याल है कि न्यूज लिखेगा, ऐसी कुछ चीजें नहीं थी। लगभग आज के समय में ये जो आपको दिख रहा है, this is the modern signalling. Modern signalling comparatively जो कंपीट करती है ये यूरोपियन सिस्टम को, सील 4 सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल 4, जो यूरोपियन स्टैंडर्ड की सेफ्टी है, जो अंग्रेजों की सेफ्टी है, हम उसके बराबर में सेफ्टी पे भारतीय रेल चला रहे हैं और ये सील 4 है। जबकि मैं बता रहा हूं अभी लास्ट ईयर तक हमने जो आजादी के कुछ समय के बाद ही वो सब खत्म हो जाना चाहिए थे इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्टमेंट करके, वो आज भी हम इलेक्ट्रोमैकेनिकल यार्ड को खत्म किया, मतलब लीवर फ्रेम को। इलेक्ट्रोमैकेनिकल तो ठीक है, अगर पैनल आपके पास है तो चलेगा, जिसको पैनल इंटरलॉकिंग बोलते हैं, वहां भी कुछ मैकेनिकल चीजें हैं, उसके साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी यूज किया। पर जो लीवर फ्रेम थी हमारे पास, वो लोहे की लीवर से रेल चला रहे थे, वो अभी तक थी, जो कि जिसकी सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल 1 की लेवल में आती थी, 2 के लेवल में, 2 से ऊपर वो जा ही नहीं सकता था। 3 पे है हम जहां जहां पैनल है, और अभी हम आ गए सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल 4 पे, और ये पूरे वर्ल्ड रेलवे के साथ में कंपिटेटिव है। तो सिग्नलिंग सिस्टम अपग्रेड हो गया। दूसरा जो आपके रेलवे ने अभी, पहले क्या था कि हमारे पास कुछ कुछ मॉडल आए अदर कंट्रीज के आए, बट अभी के समय में आपके पास स्वदेशी टकराव रोधी प्रणाली है, दिस इज द कवच। ये एक ड्रीम प्रोजेक्ट था आपके पिछली सरकार का, यानी कि आपकी जो अभी की सरकार है, वर्तमान सरकार का एक ड्रीम प्रोजेक्ट था। और इस ड्रीम प्रोजेक्ट की सबसे खुशी उस दिन हुई थी, कहा जाता है ना कि जिस चीज को आप बनाए उस पर भरोसा भी आपका है, कि अगर कोई, अ, आर्म्ड कंपनी बोलती है कि नहीं मैंने बुलेट प्रूफ जैकेट बनाया है, बुलेट प्रूफ जैकेट बनाया है, और उसकी जब डेमो की बारी आए तो उस कंपनी की डायरेक्टर या सीईओ खुद अपने बॉडी पे लगा के अपने स्टाफ को बोले कि एक काम करो, ए के सैंतालीस से मेरे ऊपर 100 गोलियां चला दो। अगर वो अविचल खड़ा रहता है वहां पे, तो यानी कि उसको अपने किए हुए पे, अपने आइडियोलॉजी पे और अपने स्टाफ पे आत्मविश्वास के साथ साथ एक भरोसा है कि हमने जो किया ईमानदारी के साथ किया और अच्छा किया, कोई बेईमानी नहीं है। बड़ा ही खुशी महसूस हुई थी कि जिस दिन कवच का ट्रायल था, बहुत वीडियो वायरल हुआ था। एक इंजन थे जिसके ऊपर में हमारे माननीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी खड़े थे, इंजन के ऊपर वो चढ़े हुए थे, और दूसरी तरफ से फुल स्पीड से एक इंजन आ रही थी जिसके ऊपर में हमारे रेलवे बोर्ड के चेयरमैन उसमें शायद सुनीत शर्मा थे, वो बैठे हुए थे। एक तरफ आपके इंडस्ट्रीज के सीईओ बैठे हुए हैं और दूसरी तरफ उसके मिनिस्टर्स बैठे हुए हैं, और फिर उस ट्रेन को 110 की स्पीड से लाकर टक्कर मारने के लिए छोड़ दिया गया था कि नहीं, हमारी कवच इसमें लगी हुई है और हम सेफ हैं, कुछ नहीं होगा मुझे। और सेफली के साथ ये एक्सपेरिमेंट पूरा भी हुआ था। तो ये बड़ा, अ, अच्छा लगता है कि आपका आत्मविश्वास की लेवल कितनी ऊपर चली गई है, कितना हाई हो गया है कि आपके टॉप लेवल आपके कार्य को सराह रहे हैं या भरोसा कर रहे हैं। तो भारतीय रेलवे की सेफ्टी का ये एक नमूना है जो सिग्नलिंग ने दिया। इससे अधिक और कहने के लिए कुछ नहीं है जो सिग्नलिंग ने दिया। और आगे और भी कार्य चल रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं।
इन बात पे साल 2023 हम लोगों के लिए अच्छा नहीं रहा, त्रासदी भी आई, तो इसे भी चर्चा से छोड़ना उचित नहीं लगा, तो मैंने इसे भी लेके आया। सुरक्षा संरक्षा की बात अगर करें तो वो एक्चुअली आम पब्लिक इसे सुरक्षा के नाम पे जानते हैं, तो मैं भी लिख दिया, लेकिन वस्तुतः ये जो घटना है ये संरक्षा है। सुरक्षा होती है सिक्योरिटी, चोरी डकैती हो गया बचा लिए, वो आरपीएफ का काम है, वो प्रोटेक्ट करते हैं। लेकिन अगर कुछ टेक्निकल चीजों में गड़बड़ी होती है, कुछ टेक्निकली खामियां होती है और कुछ ऐसी इंसिडेंट हो जाए जो पीछे तस्वीरों में दिख रही है, तो इसको हम टेक्निकल लैंग्वेज में संरक्षा बोलते हैं, सेफ्टी। सुरक्षा और संरक्षा में भारतीय रेलवे टॉप में है। हाँ ठीक है, कुछ बुरे अनुभव रहे, रिसेंटली रहे, फोटो डालना मैं नहीं भूला, बहुत दुखदाई था, बदनामी भी हुई हमारी भारतीय रेल की, वर्ल्ड लेवल पे बदनामी हुई। कुछ तकनीकी खामियां रही होंगी, क्योंकि तकनीकी चीज़ों पे ना भी नहीं कहा जा सकता है, टाइटेनिक जैसा जहाज डूब सकता है, बड़े-बड़े एरोप्लेन जिनकी तकनीकी जीरो एक्सीडेंट पे चलती है वो क्रैश हो सकता है, तो 100% तो नहीं कह सकते हैं कि तकनीकी खामियां हमारे में भी नहीं आ सकती हैं, आई 0.1% चांस होगा कहीं, लेकिन भयावह है। हम।